Good morning, good morning, good morning everyone. जल्दी से मेरे को बता दिया जाए कि क्या मेरी ऑडियो वीडियो, वीडियो ऑडियो ठीक से आपको सुनाई और दिखाई दे रही है या नहीं। जल्दी से मेरे दोस्तों मुझे बता दिया जाए कि क्या मेरी ऑडियो वीडियो, वीडियो ऑडियो आपको जो है दिखाई सुनाई दे रही है या नहीं। Yes, I can see myself, hope you can see as well. क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं? जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में बता दिया जाए। ओहो हो हो, मुझे जल्दी से बता दिया जाए क्या आप लोग मुझे सुन और देख पा रहे हैं या नहीं। एक बार ग्रुप पर जल्दी से फटाफट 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 मैसेज करके आ जाओ, फटाफट फटाफट मैसेज करके आ जाओ कि सर आ चुके हैं, जल्दी से आया जाए। ऑडियो वीडियो सब कुछ, सब कुछ परफेक्ट है या नहीं, जल्दी से बता दिया जाए। ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है? ओहो माय गॉड, क्या पिक्चर है सर। <laughs> गजब गजब राशि, बहुत शानदार। एक बार जो है ग्रुप पर मैसेज करके आ जाओ कि we are ready to go, we are ready to fire. जल्दी से सब आ जाए तो मजा आ जाएगा, जल्दी से सब आ जाए तो मजा आ जाएगा। मेरे को बताओ ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है? ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है या नहीं? ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट है? एकदम बवाल लग रहे हैं आप, एकदम बवाल लग रहे हैं आप, बताओ। <laughs> हाँ हाँ, मेरे सारे दोस्त आ चुके हैं, हमारे तो मोहित भैया ही कूल हैं। ओहो, डे ड्रीमिंग, जल्दी से यार एक बार बताओ कहाँ से आप हो और किस सिटी में आप रहते हो, सो that एक थोड़ा सा हम जो है इंट्रोडक्शन ले लें आपका, फिर मैं आपको खुद का इंट्रोडक्शन दूंगा थोड़ा बहुत, फिर आप अपने बारे में बताइएगा। और ऐसे ही आज जो, आज का जो सेशन है ना, बहुत ही मजाक, मजाकेदार है, मतलब संडे को फंडे समझ लो। आज हम पढ़ेंगे भी सही, एक दूसरे को जानेंगे भी सही। मैं अपनी थोड़ी सी जर्नी जो है आपको बताऊंगा, मैं कहाँ से आया हूँ, क्या किया मैंने, कैसे मैंने जो है एक बार में CA क्लियर किया, क्या चीज़ें लाइफ में आई, क्या चीज़ें लाइफ में गई। So it is a very magical journey. और बस ये रिकॉर्डेड फॉर्म में मैंने जो है आज तक सबके साथ जो है बताई है। पर आज जो है हम बहुत अच्छे से इसको डिस्कस करने वाले हैं। अ, राशि सब सही है, बस आप स्टार्ट करो। ओके ग्रेट। दिल्ली जून 23, मिहिका वैष्णवी सर हम तो बनारस में रहते हैं, आपके पुराने स्टूडेंट हैं। प्रियंका, वाराणसी में रहती है, रुस्तम झारखंड, वंश जो है हिमाचल प्रदेश से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर के साथ तो ऑल डे फंडे है। Sir MP same same state, okay Rashi Itarsi, Mihika Delhi, Gitanjali from Jaipur, ओहो निकिता इंदौरी है <laughs> उसने लिख रखा है नाम भी भाई। हरिप्रिया, कोमल, अक्षय, अक्षय भी जो है हमारे जो है 21 वर्षीय सदनी लेखाकार को मेरा शुभ प्रभात। निशु जो है दिल्ली से है, नारू वर्सी प्रथम मुंबई, हेमा जो है कर्नाटका से है, सुप्रिया जो है छत्तीसगढ़ रायपुर से है, भूमि जो है ग्वालियर से है, अनिरुद्ध जो है यूपी से है, गरिमा जो है मध्य प्रदेश से है, same state, MP Madhya Pradesh, MP Mohit Patidar, MP 99, तो सब कुछ जो है <laughs> एमपी एमपी हो रहा है। मैं मिर्जापुर से रहता हूँ। ओके, CA पैराडाइज नाम बताइए आपका। Aniruddha UP, Megha Kolkata, Keshav Delhi Capitals <laughs> Delhi Capitals, Supriya Chhattisgarh, okay, Ruchi Ludhiana, Komal belongs to Rajasthan but living in Madhya Pradesh, that's great, that's great. ठीक है, होप अभी आप जो है स्वस्थ होंगे, बहुत मजे में होंगे। सर आज जो है हम क्या बात करने वाले हैं, आज हम सर जनरल बातें करने वाले हैं। तो आपको जो है मैं इंट्रोड्यूस करूंगा इस CA जर्नी से, आपको जो है फील आएगा, कनेक्शन फील करोगे आप। कोशिश करो इसको आप लाइव देखो, ठीक है। आई विल प्रेफर कि अगर आपने लाइव इसको पूरा देखा ना तो एक एक जो अपनापन इस CA कोर्स आप बना लोगे, एट द एंड जब ये सेशन खत्म होगा आप बोलोगे सर आज का जो सेशन था आज लगा ही नहीं सर संडे था, आज लगा ही नहीं कि सर हम जो है CA कर रहे हैं, इतनी पढ़ाई कर रहे हैं, आज लगा ही नहीं सर, आपने जो है ऐसा फील करवाया हमको कि कुछ अपनापन है इस कोर्स में, कुछ दिल से लगा हुआ ये कोर्स, ऐसा आपने जो है फील करवाया। तो वही मैं आज जो है तुमको, आप जो है इंटर लेवल की भी पढ़ाई कर रहे हो, फाइनल लेवल की भी पढ़ाई कर रहे हो, फाउंडेशन लेवल की पढ़ाई कर रहे हो, तो आज का जो है आप जो है सेशन देख सकते हो। बहुत ही अच्छी अच्छी मैंने फोटोज जो है इसमें निकाल रखी है, सब कुछ जो है अपने बारे में मैं बताऊंगा, बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें जो है आप जो है इस सेशन में देखने वाले हो। तो मैं चाहूंगा कि आप लाइव देखो तो एक कनेक्शन फील होगा, मजा आएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल सर। अब मैं चाहूंगा कि एक बार सर आप जल्दी से मेरे को बता दें आप कौन सा एग्जाम दे रहे हो और आपका एग्जाम कब है। जल्दी से एक बार बता दीजिए आपका एग्जाम कौन सा है और आप एग्जाम कब देने वाले हैं। जल्दी से एक बार बता दीजिए। राशि जून 23, रुचि दिसंबर 23, गीतांजलि जून 23, केशव जून 23, निशा जून 23, प्रथम दिसंबर 23, मिहिका जून 23, एबीसी दिसंबर, भूमि दिसंबर, कोमल CA foundation दिसंबर, सुप्रिया दिसंबर, रुस्तम जून, वैष्णवी जून, गरिमा जून, हरिप्रिया जून, दीपांशु जून, Mayank CMA 2025, that's great, Neha June, Aniruddha June, foundation June 23, June 23, June 24।
ओके, दिसंबर 23, दिसंबर 23, दिसंबर 23, ओके, जून 23, जून जिंदाबाद, <laughs> जून दिसंबर 23। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं हमारे, वैरायटी ऑफ स्टूडेंट्स हैं जो कि यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत शानदार। ठीक है, अभी आप शांति से बैठो, आज के सेशन का एकदम मस्त आनंद लो। वीडियो में अगर ऑडियो वीडियो सब कुछ परफेक्ट हो तो give me a thumbs up, like कर दीजिएगा, so that I can get to know कि सारी बातें जो है आप तक आ पा रही है। अ, हाँ वंश, आई नो यू, आप तो एक अलग सेपरेट ग्रुप में भी एडेड हो, दैट्स ग्रेट। ठीक है, क्या सब कुछ बढ़िया है? सब बढ़िया है क्या? हम आरंभ करें, आरंभ करें आज के खेल का जिसका नाम है कौन बनेगा Chartered Accountant. क्या हम आरंभ करें आज के खेल का जिसका नाम है कौन बनेगा Chartered Accountant? एवरीवन, सुबह सुबह ताजगी दबाकर लाइट ठोको। <laughs> ईद मुबारक सर, ईद मुबारक सबको, ईद मुबारक। आ, बढ़िया बढ़िया, राइट, चलो ठीक है, आरंभ करते हैं इस खेल का जिसका नाम है कौन बनेगा Chartered Accountant. कौन बनेगा Chartered Accountant. ठीक है, सबसे पहले I want to take a minute of you and introduce myself. Sir, should we join paid class और यूट्यूब इज इनफ? मैं सब कुछ बताऊंगा, एबीसी, और एकदम ऐसे ईमानदारी से बताऊंगा। जो स्टूडेंट्स मुझसे पढ़ रखे हैं, मैं कभी भी बायस्ड नहीं होता हूँ। जो चीजें मुझे फायदा दी गई है मैं वही बताता हूँ। मैं ऐसा कुछ भी स्टूडेंट्स को नहीं बोलता हूँ जो उनके लिए, अगर उनकी जगह मैं होता तो मैं नहीं करता, ऐसा मैं कुछ भी नहीं बोलता हूँ। अगर मैं आपकी जगह होता हूँ और जो डिसीजन मुझे लेना चाहिए आपकी इस प्लेस पर, मैं वही आपको रिकमेंड करता हूँ। And that's a need of a true mentor I think. अगर मैंने बायस्ड होकर डिसीजन दिया तो इट वोंट हेल्प यू, बाद में आप रिग्रेट करोगे और आप आके बोलोगे अरे यार वो बंदा था, वो फोकट कुछ ऐसा बता के चलेगा जिससे गड़बड़ हो गया, ठीक है, मेरे बात बताओ। अब हम शुरू करते हैं economics की, हम बहुत सारी बातें करेंगे, चिंता नहीं करना, लेकिन आज जो है अपना इंट्रोडक्शन वाला सेशन है, तो हम एक दूसरे को जान ले, समझ ले, ताकि एक अच्छा सा बॉन्ड बन जाए हम दोनों के बीच में, एक खुद एक दूसरे को जान ले, कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, क्या प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ में, हम आ, क्यों ये जो है कोर्स करना चाहते हैं, ये सारी बातें आज हम कर लें, अच्छे से समझ लें तो बहुत मजा आएगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, मेरी बात सुनो। सबसे पहले मैं खुद को जो है इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा, हु एम आई। बहुत सारे स्टूडेंट शायद मेरे बारे में नहीं जानते होंगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे बारे में नहीं जानते होंगे। तो ये थोड़े से छोटे से अचीवमेंट्स मैंने अपनी लाइफ में इस एज में जो है लेकर रखे हैं, जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। सर ये डिस्कस क्यों कर रहे हो? So that I can inspire you and tell you कि भैया आप कहीं से भी हो, आपका जो है बेस कैसा भी हो, बट अगर आप लाइफ में कुछ सोच लो करने का तो आप बहुत बड़ा अचीव कर सकते हो। बात समझ में आ रही है? मैंने जो CA के सारे एग्जाम्स है, may it be CA foundation, inter के दोनों ग्रुप, बोथ ग्रुप एक साथ दिए थे मैंने, and then at CA final level also I attempted both group साथ में, ठीक है। और सारे एग्जाम्स में मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। मैंने नहीं देखा कि यार इसके बाद में क्या करने वाला हूँ, ये मेरा आखिरी एग्जाम है, ये मेरा आखिरी अटेम्प्ट है, और वैसा मैंने पूरी ईमानदारी से अपना बेस्ट दिया। और उसी की वजह से आप देख पाओगे कि स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि सर मैंने सारे एग्जाम्स जो है, सारे एग्जाम्स जो है, और one second sir CA foundation में जो है उन्होंने फेलियर देखा है, ca foundation में उन्होंने फेलियर देखा है। अभी ठीक है सब, अभी ठीक है, अभी ठीक है, आई गेस अभी ठीक है। सर ca foundation में उन लोगों ने जो है फेलियर देखा है और CA फाइनल में, सर ca foundation में फेलियर देखा है और CA फाइनल में सर रैंक लेकर आया। क्या करके आया है सर? CA फाइनल में रैंक लेकर आया। तो ऐसा कुछ भी अपने दिमाग में प्री कंसेप्शन मत रखना कि बोले सर हम तो CA foundation में फेल हो गए तो क्या हम CA फाइनल इंटर लेवल एक बार में निकाल पाएंगे, नहीं निकाल पाएंगे। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, बहुत सारे मेरे जो है स्टूडेंट्स हैं, मैं उन इंटरव्यू वगैरह भी लूंगा तुम्हारे लिए इस चैनल पर, मेरे चैनल पर सब दूर जो है मैं आपका इंटरव्यू कंडक्ट करवाऊंगा कि यार भाई आप ऐसा नहीं है कि यार CA foundation में अगर आपको फेलियर लग गया तो आप CA फाइनल में जो है रैंक नहीं ला सकते, इंटर जो है एक बार में पास नहीं कर सकते। ऐसे जो है मेरे पास एग्जाम्पल्स है जिनसे मैं सिद्ध कर सकता हूँ। सर एग्जम्पशन का मतलब क्या होता है? सर एग्जम्पशन का मतलब होता है कि अगर आप किसी सब्जेक्ट में, सर अगर आप किसी सब्जेक्ट में हंड्रेड में से सिक्सटी प्लस लेकर आ जाओ, सर हंड्रेड में से सिक्सटी प्लस लेकर आ जाओ तो उसको एग्जम्पशन बोलते हैं। सर किसको एग्जम्पशन बोलते हैं? अगर आप हंड्रेड में से सिक्सटी प्लस लेकर आ जाओ तो उसको एग्जम्पशन बोलते हैं। CA फाइनल लेवल पर मैंने छह सब्जेक्ट में एग्जम्पशन हासिल करी। टोटल एट सब्जेक्ट्स होते हैं, एट सब्जेक्ट्स में सिक्स सब्जेक्ट्स में जो है एग्जम्पशन हासिल करी। सर कैसे करी, सर कैसे करी, मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं, जो इंसान एकदम हार्डवर्किंग होता है और एकदम लगन से काम करता है ना, लगन से काम करता है, ऐसा सोचता ही नहीं है कि भैया यार मेरे को लाइफ में जो है बस पास होना है, बस मेरे को पास होना है। अपना अगर तुमने बेस्ट दे दिया ना तो स्काई इज द लिमिट. तुम फाउंडेशन में जो है थ्री फिफ्टी प्लस मार सकते हो और इंटर लेवल में धमाकेदार तरीके से एंट्री ले सकते हो। बट अगर तुम्हारे दिमाग में है कि नहीं यार मैं तो सर ज्यादा कुछ कर नहीं पाऊंगा, बस मेरे को तो बस पास कर दे भगवान कैसे भी, तो शायद तुम्हारे जो है पैरामीटर्स, क्योंकि तुमने यहां पर लिमिट कर दी ना, if you can think in your mind then you can convert in the reality as well. मैं हमेशा बोलता हूं अगर आप सोच सकते हो तो आप कर सकते हो, लेकिन अगर आप सोच ही नहीं पा रहे हो तो ये बहुत डिफिकल्ट हो जा हो जाएगा कि आप लाइफ में वो कर भी पाओगे। मैंने डीएवीवी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन लिया है, मेरी फोर्थ रैंक थी इंदौर में CA फाइनल लेवल पर। मैं मेरिट होल्डर हूँ स्कूल लेवल पर। डिबेट, एक्सटेम्पोर कंपटीशन में बहुत मजा आता है मुझे, स्टूडेंट से इंटरेक्ट करने में बहुत मजा आता है मुझे, बातचीत करने में बहुत मजा आता है। और कभी जब मेरे पास फ्री टाइम होता है तो मैं लिखता हूँ, मैं गाता हूँ।
गाता तो नहीं हूँ, मैं नाचता हूँ, <laughs> आई कांट सिंग। तो ये सारी हॉबीज है मेरी। और ऐसे ही मैं जो है, मैंने कभी भी ca को अपने ऊपर बर्डन के रूप में नहीं लिया, मैंने उसको एंजॉय करा और मैं बहुत खुश हूँ कि मैंने जो है ca चूज किया, बिकॉज ca ने ही मुझे आज मैं जहां पर भी हूँ वो मुझे बनाया है, वो मुझे बनाया है। बात समझ में आ रही है? अपनी लाइफ में मैं जो भी अचीव कर पाया हूँ, मैंने ई वाई अर्न्स्ट एंड यंग में बिग फोर का आपने अगर नाम सुना हुआ है तो आफ्टर बीइंग Chartered Accountant मैंने सारे जो बिग फोर्स हैं, may it be Deloitte, may it be E and Y, may it be K P M G, K P M G, ये सारे जो है, ये सारे जो है डेलॉइट, ई वाई, के P M G, P W C, ये सारे जो बिग फोर है, ये बिग, बिग फोर इनको ये बोलते हैं बिकॉज ये टॉप अकाउंटिंग फर्म्स है वर्ल्ड लेवल पर। इनमें मैंने सारे बिग फोर में, इवन मेरी जो आर्टिकलशिप हुई वो मीडियोकर और स्मॉल साइज फर्म में हुई, लेकिन after clearing CA, after clearing CA sir मैंने चारों बिग फोर को इंटरव्यू दिया, उन चारों बिग फोर्स के इंटरव्यू को मैंने क्रैक किया with my, uh, speaking skills, soft skills and my practical knowledge जो मैंने आर्टिकलशिप लेवल पर सीखा है। तो ऐसा भी नहीं है कि सर कुछ बैरियर बनेगा मेरी जर्नी में, मैंने सारे बिग फोर के इंटरव्यूज क्रैक किए। आफ्टर दैट आई डिसाइडेड कि मुझे ईवाई के साथ कुछ टाइम तक रहना है, तो मैंने ईवाई में जॉब किया। ईवाई के बाद मैंने सर इन्फोसिस में जॉब किया। हमने जो है बीसी के एक चैप्टर होता है economics का, हम उसमें पढ़ते हैं इन्फोसिस के बारे में, मैंने वहां पर भी जॉब किया। And then I started my own office. उसके साथ मुझे, अ, टीचिंग में बहुत इंटरेस्ट है, तो मैं भी वो, वो भी मैं कर रहा हूँ। तो ca ने मुझे वो सारी चीजें दी जो मैं लाइफ में चाहता था करना, वो सारी चीजें जी दी जो मुझे इंटरेस्ट लगता है करना। तो आज लाइफ में मैं जो भी हूँ मैं ca की वजह से हूँ। और मैं ये सोचता हूँ कि अगर आपने ईमानदारी से इस कोर्स को दे दिया तो आप लाइफ में वो हर चीज पा सकते हैं जो आपने कल्पना करी होगी। आपकी वो पहली सैलरी आपको वो खुशी दे सकती है, आपके माम-, मम्मी पापा को वो खुशी दे सकती है जो सारे तुम्हारे दिमाग में वो सोच रखा है कि यार वो मुझे महंगा फोन लेना है करके, वो महंगी गाड़ी एक दिन मुझे लेनी है, मुझे अपने मम-, मम्मी पापा के लिए घर बनाना है, मुझे उनकी फाइनेंशियली जो है उनको आज़ाद करना है, मुझे कमाना है और अपनों के लिए देना है, मुझे पापा की हेल्थ के लिए वो काम करके देना है, मुझे मम्मी की चिंताएं खत्म करनी है, मुझे लाइफ में ग्रो करना है, मुझे लाइफ में जो है खुशी पानी है, मुझे नए दोस्त बनाने हैं। वो सारी चीजें ये कोर्स आपको दे सकता है। लेकिन एक शर्त है इसकी सर, एक प्रॉमिस ये करवाना चाहता है आपसे, ये प्रॉमिस ये करवाना चाहता है कि भाई तुमको ईमानदारी से ऐसे गले लगाते हैं ना अपन, ऐसे बढ़िया से हक करते हैं ना अपने बढ़िया से दोस्त को, ठीक है, कि बहुत दिनों बाद जो मिलता है, वैसे ही ca को अपना बना लो, ये आपको अपनापन दिलाएगा और लाइफ में तुमको बहुत अच्छी जगह पर जो है देके जाएगा। आज जब मैं mohit patidar बोलता हूं ना कि मेरा नाम क्या है सर, मेरा नाम mohit patidar है, तो एक अधूरा सा फील होता है। I feel connected when I use CA Mohit Patidar. एक बार लिख के देखो चैट बॉक्स में अपने नाम के आगे ca लिख कर देखो, फील लो उस चीज का, ठीक है, फील लो। एक बार नाम के आगे अपने चैट बॉक्स में लिख कर देखो यार, फील लो उसका। एक बार मैं तुम, मैं चाहूंगा कि अपना नाम के आगे ca लिखो और फील लो। एक बार फील लोगे ना, और ये फीलिंग ही है बॉस, क्योंकि ये वाला जो जर्नी है बहुत डिफिकल्ट होने वाला है, बहुत अप्स एंड डाउन होने वाला है, और तुमको ये बता देगा कि भाई तुमको जो है स्ट्रांग बनना पड़ेगा। You need to have a big will power. तुम्हारे नाम में देखो शक्ति देखो अब, CA Prakash Prakhar Sharma, CA Keshav, CA Kritika Patidar, CA Rashi Agarwal, CA Priyanka, CA Somyata Gupta, CA Priya Giri, CA Mihika Bhatt, CA Raghav Garg, CA Bhumi Gupta, CA Rustam Kumar, CA Supriya Devagan, CA Neha Sachdeva, CA Vansh Gupta, CA Nikita Patidar, CA Nisha Yadav, CA Gitanjali Sharma, CA Himanshri, CA Tabassum, CA Komal Gurjar, CA Haripriya Gujpure, CA Siddharth Roy, CA Rohit Shah, CA Priyanka Gangtani, CA Lucky, CA Garima Patel, CA Vaishnavi, CA Ruchi Banwal, CA Nishu Sharma. एक नाम में वट दिख रहा है तुमको, एक नाम में वट दिख रहा है, समझ में आ रही है? CA Rohit Shah, CA Megha Chaudhary, भाई एक अलग फील है इस नाम को अपने नाम के आगे लगाने में, इन दो अक्षरों को जो है अपने नाम के आगे लगाने में। मैं बोलता हूं कि the third and the first alphabet of English have impressed me the most. The third and the first alphabets of English have impressed me the most because इसने मुझे अपनापन फील करवाया है बॉस। एक फील आता है यार, फील है सर बहुत ज्यादा इस नाम में, तो ये फील के लिए सर मेहनत तो लगेगी ना बॉस, हम टाइम पास में तो इसको नहीं कर सकते ना। CA वत्सल मिश्रा, बॉस मेहनत करनी पड़ेगी। CA प्राची मेहनत करनी पड़ेगी। CA अक्षय कुमार मेहनत करनी पड़ेगी। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? बिल्कुल सर, मेहनत करेंगे और धमाकेदार मेहनत करेंगे, रुकेंगे नहीं। देखो यार, the show must go on, show must go on. अगर तुम सुबह उठे, दो घंटे पढ़ाई नहीं हुई और ऐसा सोचोगे कि अब दिन भर पढ़ाई नहीं होगी, तो बेवकूफ हो तुम। तुम अगर कहीं जा रहे हो, बीच में गड्ढा दिख जाए, अगर उसमें तुम्हारा पैर फंस जाए, तुम गीले हो जाओ, तुम गंदे हो जाओ, तो क्या तुम अपना प्लान ड्रॉप कर दोगे पिकनिक पे जाने का? तुम्हारी, तुम बहुत दूर तक जा रहे हो, तुम्हारी गाड़ी पंचर हो जाती है, ठीक है, तुम जो है महादेव से मिलने जा रहे हो, तुम जो है केदारनाथ जा रहे हो, तुमने जो है पूरी ट्रिप फैमिली के साथ प्लान कर रखी है, सुबह उठे हो तो तुम्हारी गाड़ी पंचर होता है, तो ऐसा सोचते हो कि नहीं प्लान कैंसिल, ऐसा सोचते हो क्या? नहीं, तो ऐसा भी नहीं सोचना सुबह उठ के कि यार आज जो है दो घंटे खराब हो गए तो अब मैं नहीं पढ़ूंगा। This is very wrong. ये जो अचीवमेंट छोटी मोटी मैंने जो आज लाइफ में अचीव कर रखी है वो इसलिए कर रखी है क्योंकि मैं सोचता हूं कि अगर मेरे को आज टाइम मिला है तो मुझे अपना बेस्ट देना। मैं सोच, मैं अगर चाहता तो ये मंडे को ट्यूसडे को सेशन ले सकता था, तुम आराम से, तुम्हारे पास बहुत टाइम है दिसंबर वालों, जून वालों, तुम आराम से चीजें कर सकते हो, लेकिन नहीं, मुझे स्टूडेंट्स को रियलाइज करवाना है कि some day sometimes you have to work on Sundays. मैं हमेशा बोलता हूं समटाइम्स, क्या बोला है सर, समटाइम्स, हमेशा ये लाइन याद रखना, sometimes you have to work on Sundays, you have to work on Sundays. Sir क्यों वर्क करना है? To own your Mondays, to own your Mondays. क्या लाइन है सर, हमेशा याद रखेंगे। जब भी ऐसा इच्छा नहीं होगी ना पढ़ने की, बोले सर क्या कर रहे हैं करके, तो हमेशा ये याद रखना कि कभी कभी आपको जो है संडेज को वर्क करना पड़ता है टू ओन योर मंडेज। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है दोस्त? कभी कभी तुमको संडे को भी मन मार के पढ़ाई करनी पड़ती है, तब जाके आप मंडेज अपने खुद के हाथ में जो है ले पाते हो। बात समझ में आ रही है? आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं। सर अगर मेरी अपनी CA जर्नी की मैं बात करूं, माई CA जर्नी की अगर मैं बात करूं, तो मैं भी आपके जैसा एक मासूम सा बच्चा था। बहुत सारे आपके डाउट्स रिजॉल्व होंगे, एक बार मेरी सुन लो आज यार, मेरी दिल से मुझे बात करने की इच्छा हो रही है। तुम चाहते हो कि मैं डायरेक्ट जो है सब्जेक्ट पर आऊँ, बिकॉज मैं कनेक्शन फील करवा दूंगा ना एक बार इस कोर्स से तुमको, तुम लाइफ में बहुत आगे जाओगे। क्या चाहते हो मैं जो है आगे की चीजें जो है डिस्कस करूं, मुझे बताओ। मैं ना बहुत ही जैसे ही आप जैसे मासूम हो ना कि यार चीजें समझ में नहीं आ रही है लाइफ में, कैसे करेंगे क्या करेंगे, तो हमेशा याद रखना कि भाई मैं ही हूं जो अपना फ्यूचर और अपने वालों का फ्यूचर बदल सकता हूं, मेरे अलावा कोई भी नहीं। ठीक है, ये जर्नी मेरी है और मुझे हार्डवर्क करना पड़ेगा। मैंने CA को चूज किया है, CA ने मुझे चूज नहीं किया है। अगर मैंने CA को चूज किया है तो अब मुझे ही अपना हंड्रेड परसेंट CA को देना पड़ेगा। मैं बच्चा था, साइंस मेरे को अच्छा नहीं लगता था, कॉमर्स मैंने चूज किया था, मुझे अब कुछ बढ़िया करना था, बिकॉज घर वालों के लिए मैं एक उनका जैसे होता है ना एक ज्योत के समान था, एक एक व्यक्ति था जिसका फाइनेंशियली ऐसा कोई बहुत बड़ा रियल एस्टेट, बहुत अच्छा बिजनेस, या फिर ऐसे हम पाटीदार लोगों में बोलते हैं कि खेती वगैरह नहीं थी, खेती वगैरह बोलते हैं हम पाटीदार लोगों में कि भैया बहुत खेती वगैरह होगी करके, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं था मेरे पापा के पास, ठीक है। तो कुछ ना कुछ मेरे को खुद को करना था लाइफ में, ठीक है, कुछ ना कुछ अपने दम पर बनना था। तो जब CA का मैंने नाम सुना और जब मुझे पता चला कि यार ये साइंस मैथ्स वगैरह इसमें नहीं होता है, ठीक है, साइंस मैथ्स वगैरह नहीं होता है, तो मैंने उस दिन ठान लिया कि अब कुछ भी हो मेरे को ये करके दिखाना है। बिकॉज आज अगर CA के ऑफिस में अगर मैं जाता हूँ किसी भी, उस टाइम मुझे पापा एक CA के ऑफिस में लेके गए थे और मैं उस CA के ऑफिस में जाके इतना खुश हुआ था, इतना मतलब कि it was like a dream come true कि यार ये मेरे को बन के दिखाना है, मुझे इसको करना है अचीव। बात समझ में आ रही है कि अगर मैंने इसको कर लिया ना तो, तो मैं पैसों से रिगार्डिंग, रिस्पेक्ट से रिगार्डिंग अपनी लाइफ में कभी पीछे। आज मुझे कोई भी मिलता है सबसे पहले बोलता है कैसे हो CA साहब, ठीक है, और क्या चल रहा है CA साहब, सर कैसे हैं आप, ठीक है। कोई भी मेरे नाम से डायरेक्ट ऐसे मोहित, ए मोहित है जरा, ए मोहित, ए क्या कर रहा है रे तू, क्या चल रहा है। जो मुझसे बड़े हैं, ठीक है, जो मुझसे बड़े हैं, जो मेरे दोस्त वो लगा लोग भी थे बचपन के, वो लोग भी ऐसे तू करके अब नहीं बुलाते। मैं नहीं कह रहा हूँ कि वो मुझे आप करके बुलाओ, लेकिन वो अलग से अपने हिसाब से ही सर एक होता है ना एक रिस्पेक्ट, यार इस व्यक्ति में जो है वो नॉलेज आ चुका है अभी करके, बात समझ में आ रही है।
एक इस बंदे में नॉलेज है वो। तो ये जो रिस्पेक्ट है ये कमाई जाती है जो ये CA कोर्स अपने को बना के देता है। आज बिजनेसमैन की हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है chartered accountant, may it be direct taxation, GST, income tax, audit, accounts, IT system, strategic management, business strategy, costing. ये तुमको जो एक एमबीए से ऊपर लेके एमबीए तक का जो एक होता है ना, एक आईआईएम वगैरह से एमबीए वगैरह करते हो, उस लेवल का नॉलेज ये CA जर्नी, CA डिग्री करके देती है। उस टाइम पर सर मेरे घर वाले बोले थे कि यार नहीं यार मेरे को आप खुद को करना है, ये रियलाइज हो गया था मेरे को, कम एज पर ही रियलाइज हो गया था। और ये आपको भी शायद रियलाइज हो जाना चाहिए कि अगर आपको लाइफ में कुछ करना है तो वो आपको करना है। अगर आपके फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा सिक्योर्ड है आप तो फिर बात अलग हो जाती है, लेकिन अगर आपने कुछ सोच रखा है और अगर इवन सिक्योर्ड भी है और अगर आप खुद के दम पे कुछ करना चाहते हैं तो ये कोर्स आपको करके दे देगा। तो उस एज पर मैंने रियलाइज कर लिया था कि यार कुछ करना है लाइफ में बॉस, तो वो मुझे खुद को करना है, ठीक है, कुछ जो है अलग से कोई करके नहीं देगा, ये मेरे को खुद को करना पड़ेगा लाइफ में जाके। तो जब मैंने ये सोच लिया था और फिर मैं लग गया था, फिर फेलियर्स जो है डाउनफॉल्स, फिर ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़े, लंबे आवर्स तक जो है मेरे को बैठना पड़े, ये सब मेरे जो है पार्ट एंड पार्सल हो गया था गेम। मैं, मुझे आज भी याद है, मैं सुबह चार बजे उठता था अपने इंटर की क्लास के टाइम पर, सुबह चार बजे उठता था और रात को ग्यारह बजे सोता था। चार से पाँच मैं इंटर की जर्नी आपके साथ डिस्कस करूंगा, लेकिन इन सबका सर रिजल्ट क्या है पता है? आज आज रिजल्ट क्या है, रिजल्ट सुना देता हूँ, फिर आपको और मजा आएगा। सर रिजल्ट सुना देता हूँ, मैं रिजल्ट सुना देता हूँ। आपने शायद अभी वीडियोस शायद नहीं देखी होगी करंटली, आपको रिजल्ट सुना देता हूँ कि आज इसकी वजह से सर मैं CA क्वालिफाइड हूँ। CA Mohit Patidar जो है आ, मेरा नाम है, पूरा नाम है, मुझे CA बोलना और अच्छा लगता है। मेरा जो भाई है, my brother, he has secured 55%, he was an average student, ठीक है, लेकिन उसके अंदर एक बार आ गया कि नहीं भैया यार मेरे को भी लाइफ में कुछ तोड़ना है, तो ही इज अ जो है chartered company secretary, CS Ayush उसका नाम है, ठीक है। उसने कंपनी सेक्रेटरी का पूरा अभी अभी उसका रिजल्ट आया था, तो मैंने उसकी वीडियो वगैरह भी जो है आपको बताई थी। एंड uh, जो मेरी शादी होने वाली है, uh, जिन जो my better half is also a chartered accountant, हमने जो है साथ में आर्टिकलशिप करी है, but we have our goals. हमने जो है अपनी पढ़ाई के टाइम पर रिलेशनशिप नहीं आने दिया, आफ्टर बीइंग Chartered Accountant ही हमने ऐसा कोई डिसीजन लिया। तो हर नेम इज नेहा, तो she is also a chartered accountant. तो आप एक फैमिली देख लो जो कि फैमिली थी जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं था, आज वहां पर तीन प्रोफेशनल्स हैं, ठीक है। तो ये जो CA जर्नी है आपको क्या क्या दे सकती है, you can't even think of, you can't even think of. तो आपको बस इसको जो है अपना बनाना है, ठीक है।
अगर आपने इसको अपना बनाया, अगर आपने अब इसमें हार्डवर्क कितना लगेगा ये आपको दे देगा ये सब कुछ। आज मुझे जो है अपने टाइम की चिंता नहीं है, मेरा T D S one ninety four J में कटता है। आप समझोगे one ninety four J professionals के लिए होता है, वन नाइन्टी टू सैलरी में टी डी एस कटता है। ये हम टैक्सेशन में मैं इंटर पढ़ाता हूँ, इंटर लेवल पे मैं टैक्सेशन पढ़ाता हूँ, उसमें बात होती है। और आज लाइफ में मैं अपना खुद का टाइम ओन करता हूँ, आज लाइफ में अपने हिसाब से डिसीजंस लेता हूँ, और आज लाइफ में मैं बहुत खुश हूँ और एज अ प्रोफेशनली बहुत ज़्यादा खुद को बेटर मानता हूँ। और ये लाइफ में मैं तब कर पाया जब मैंने इस दो लेटर्स को, the third and the first letter को मैंने सब कुछ अपने लाइफ में दिया और उसने मेरे को जो है दिया। इस भीड़ का मैं हिस्सा था जो भीड़ कुछ करना चाहती थी। आप इस जगह पर हो आज, ठीक है, आप हो सकते हो अपने घर पर अकेले बैठे हो, but somewhere you are all united and trying to do your best. समझ में आ रही है बात? अगर आपको कुछ करना है तो आपको इन लोग जो डेडिकेशन दिख रहे हो, ये सारे स्टूडेंट्स देख रहे हो, हम सब ऐसे क्लास में एकदम बैठ जाते थे, पढ़ाई करते थे। आज तुम अपना टाइम बचा सकते हो, ठीक है, और घर पे बैठ के, तो उसको जो है और ज़्यादा यूटिलाइज करना है। अगर लाइफ में ये चीज़ें पानी है तो उसके लिए हार्डवर्क करना है। सर हार्डवर्क एक बार बता दीजिए, ये तो सर सर समझने में और आ, सर महसूस करने में बहुत अच्छा लग रहा है कि यार आप Chartered Accountant हो, आपका भाई कंपनी सेक्रेटरी है, आपकी जो वाइफ होने वाली है वो Chartered Accountant है, तो सर लाइफ में बहुत सब कुछ सेटल्ड लग रहा है। सर इसकी एक बार बैक स्टोरी बताइए सर, एक बार बैक स्टोरी बताएंगे ना तो सर शायद हमको और ज़्यादा फील कनेक्टेड हो सर, ठीक है। हाँ, ये देखिए, ये मैंने दीवार पर, ये दिख रही है आपको दीवार, ये दीवार दिख रही होगी आपको, नहीं ये ज़मीन होगी या फिर दीवार होगी। मैं ऐसे करके जो है चार्ट इतना बड़ा होता था, लेकिन मैं पागल इतना था, पागल इतना था कि मेरे को कुछ भी छोड़ना ही नहीं है। और economics में जिन लोगों को पढ़ा रहा हूँ मैं अभी करंटली जून वाले स्टूडेंट्स को जो है economics मैंने रिवाइज करवाया है, तो उनसे पूछिएगा कि यार समरी मैं कैसे बनाता हूँ। तो मेरी CA फाइनल लेवल पर आदत थी कि भले ही सर चार्ट वगैरह इतना बना दे सर हमारा, तो ये जो टुकड़े हैं इतना लेवल दिख रहा है, ये इस लेवल का जो है आपको चार्ट दिख रहा होगा, ये वाला लेवल, ये वाला, ये एक्सटेंशन ऑफ माई है, ये जो है एक्सटेंड किया हुआ ना, ये मैंने खुद ने किया है। आप जो है देखोगे यहाँ पर भी एक्सटेंशन देखो, मतलब मुझे, मैं पागल था। एक होता है ना पागलों सरी का मेहनत होता है, एक होता है हार्ड वर्किंग स्टूडेंट, ठीक है, एक होता है हार्ड वर्किंग स्टूडेंट होता है, और एक होता है, एक होता है ना, मैं आपको क्या वर्ड दूं, एकदम पागलों सरी का मेहनत करने वाला आदमी, एकदम पागलपन वाला आदमी। सर मैं पागलपन महसूस करता था उस टाइम पे। ये सब जो दिख रहा है एक्सटेंशन था मेरे जो है समरी नोट्स का, सब कुछ मैं ऐसे पागलों सरी का बनाता था। ये क्यों बनाता था मैं? क्योंकि मेरे को सर एक बार में CA बनना था। सर मेरे को जो है लाइफ में जो है छह महीने का रिग्रेट नहीं चाहिए था। ये देखो सर आखिरी कोने कोने तक सर, सर मतलब सिलेबस का एक पॉइंट भी छोड़ के चले जाऊं तो कैसे चले जाऊं? छह सब्जेक्ट में एग्जाम्पशन इतनी आसानी से नहीं आती दोस्त। आठ सौ में से चार सौ अस्सी नंबर ऐसे नहीं आते हैं मेरे दोस्त, उसके लिए जो है मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत का तुमको मैं बताता हूँ अभी, ठीक है। ये देख रहे हो सर, ऐसे हम पढ़ाई करते थे और बहुत मजा आता था यार, ऐसा नहीं होता था। ये मेरे दोस्त CA ने मुझे बहुत अच्छे दोस्त दिए। इसका नाम सर मैं आपको नाम बता देता हूँ, इसका नाम CA अजय पाटीदार है, ठीक है। He is CA Ajay Patidar now, he is CA Vivek Parihar now, CA Vivek Parihar now.
सर ये जो मेरा दोस्त है इसका एक ग्रुप क्लियर है CA फाइनल का, इस वाले अटेम्प्ट में इसका सेकंड ग्रुप भी क्लियर हो जाएगा, बहुत मेहनत कर रहा है लड़का। तो ये सर आपके सारे दोस्त फील आ रहा है, इनमें से भी आई के सारे Chartered Accountants हैं। तो ये फील पता है कब ले पाओगे? ये हम साथ में पढ़ाई करते थे, ये सब लेक्चर देख रहे हैं हम, ये देखो बुक्स देख रहे हो, मैं लेक्चर देख रहा हूँ, ये भी अपनी पढ़ाई कर रहा है, ये भी अपनी पढ़ाई कर रहा है, ये भी अपनी पढ़ाई कर रहा है। तो ये ये जो फील है, ये जो जुनून है, ये कैसे आता है सर? ये कैसे आता है? पूरी क्लास में सर ये जो है हम ऐसे मस्ती करते रहते थे और पढ़ाई के टाइम पढ़ाई करते थे। ये देखो सर, ये देखो, कीप स्ट्रगलिंग कीप अचीविंग, ये मेरी जो है बुक्स थी। हाँ, इसमें से कुछ चीज़ें जो है मैंने नहीं पढ़ी होगी, बट हाँ मैक्सिमम जो है कवरेज होना चाहिए वो मैंने कर रखा था लाइफ। और ये है फाइनल फोटोज जो है मेरी मम्मी, मेरे पापा एंड मेरे भाई। तो ये लाइफ में पता है कब आता है, ये लाइफ में कब आता है? आप जब अपना बेस्ट दो, मैं आपको मार्कशीट्स वगैरह भी दिखाऊंगा, सब कुछ दिखाऊंगा, बट आप अगर अपना बेस्ट दो, लाइफ में कुछ बढ़िया फोड़ो, तब जाके आता है चीज़। इतनी आसानी से नहीं आता है बॉस, इतनी आसानी से नहीं आता। मैं तुमको बताता हूँ, CA foundation में अगर मैं बात करूँ, CA foundation, CA foundation, ये जुनून तुमको लाना पड़ेगा। अगर तुम जुनून नहीं लेकर आ पाए तो आई एम वेरी सॉरी दोस्त, I am very sorry, but problem तो होगी। CA foundation में 31 मार्च 2016 मेरा लास्ट एग्जाम था, मेरा लास्ट एग्जाम था सर। किसका था सर? Economics का मेरा लास्ट एग्जाम था, क्लास ट्वेल्थ, ट्वेल्थ का मेरा जो है लास्ट एग्जाम 31 मार्च 2016, डेट के साथ बता रहा हूँ बिकॉज आज भी सारी चीज़ें ना मेरे दिमाग में घुसी पड़ी है। अब मेरे को बताओ, क्लास ट्वेल्थ में मेरा आज आखिरी एग्जाम है, ठीक है, अगले दिन मैं क्या करूँगा? अगले दिन तो थोड़ा सा रिलैक्स करूँगा ना। क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम रहता है अपना, आपने दिए होंगे क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम। लेकिन मैं इतना ज़्यादा इन दो लेटर से प्यार कर चुका था कि सर मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक अप्रैल 2016, 1 अप्रैल 2016, ये जो सामने जो तुमको चेहरा दिख रहा है सर, ये चेहरा सर कहाँ पर बैठा हुआ था? अपनी CA foundation की फर्स्ट क्लास में। CA foundation का सर फर्स्ट क्लास अटेंड कर रहा था। क्या कर रहा था सर? फर्स्ट क्लास अटेंड कर रहा था, फर्स्ट क्लास अटेंड कर रहा था यही लड़का। तो ये जो कमिटमेंट दिख रहे हो, 31 मार्च 2016 को मैं पेपर देने आया हूँ और 1 अप्रैल 2016 को मैं CA foundation का एग्जाम लिखने बैठा, ठीक है। मैंने पूरी मेहनत लगन से, मेरे 4 सब्जेक्ट्स होते थे, मेरे 4 सब्जेक्ट्स होते थे, और मैंने ये सोच लिया था कि यार अगर अपना मैंने बेस्ट दिया, अगर मैंने अपना 100% दिया तो मैं ये क्वालिफाई कर लूँगा। सुबह 6 बजे मेरी जो है 6 AM को बस रहती थी सर। बस कहाँ से रहती थी सर? महू से बस रहती थी, ठीक है। टाइम वेस्ट भी बहुत होता था उस टाइम में, क्योंकि ऐसे प्लेटफॉर्म्स जो है आज आपको ऑनलाइन जो एजुकेशन दे पा रहे हैं उस टाइम पे नहीं था। सुबह 6 बजे की बस रहती थी और शाम को सर मैं 5 बजे 5 PM को घर पहुंचता था। 5 PM सर मैं 5 PM तो मैं महू आता था वापस, मुझे घर पहुंचते पहुंचते सर 6 बज जाते थे।
सिक्स पी एम मैं वापस घर पहुंचता था। यहाँ पर मेरी ट्रैवलिंग भी होती थी, मैं ट्रैवलिंग करता था, प्लस यहाँ पर मेरे जो है ना कोचिंग होती थी, कोचिंग होती थी, ट्रैवलिंग प्लस कोचिंग करता था, चार सब्जेक्ट। और ये कंसिस्टेंसी मैंने जो है 2.5 मंथ्स तक किया है, 2.5 मंथ्स तक। सर इस 2.5 मंथ्स में सर मैंने हर चीज़ करी है। सर क्या चीज़ करी है? मैंने क्लास अटेंड करी सर, मैंने क्वेश्चंस जो है उसकी प्रैक्टिस करी सर, मैंने मल्टीपल रिविजन्स करे, और जो मेरे हाथ में था सर वो मैंने किया। सर जो मेरे हाथ में था ना वो मैंने किया और अपना बेस्ट दिया, तब जाके ca foundation निकला सर, तब जाके ca foundation निकला। May it be law, may it be economics, may it be maths, मेरी अकाउंट, सर सारे सब्जेक्ट्स मेरे प्रिय थे और मैंने अपना बेस्ट दिया, ठीक है। और वो ज़रूरी होता है दोस्त। CA foundation पर ये मेरा जो है पूरा ताकत और पूरी मेहनत मशक्क़त से मैंने काम किया सर। इसके बाद CA इंटर का अगर मैं बताऊं आपको, CA इंटर का सर, CA इंटर लेवल पर सर मैं सुबह उठता था फोर ए एम। कब उठता था सर? चार बजे मैं उठता था, चार बजे उठता था सर, चार बजे उठता था, चार से पाँच बजे तक फोर ए एम तक सर मैं जो है नहा लेता था, फ्रेश हो जाता था, ठीक है, बाथ ले लेता था सर। साढ़े पाँच बजे की मेरी ट्रेन होती थी। कितनी बजे की sir? Five thirty A M, five thirty A M की ट्रेन होती थी, फाइव थर्टी ए एम की ट्रेन होती थी सर। मैं सात बजे इंदौर पहुंचता था सर, सात बजे मैं इंदौर पहुंचता था, सात बजे मैं इंदौर पहुंचता था सर। सात बजे इंदौर पहुंचने के बाद सुबह आठ बजे से लेकर, सुबह आठ बजे से लेकर शाम को साढ़े सात बजे तक, शाम को साढ़े सात बजे तक मेरी क्लास चलती थी, क्लास चलती थी। इसके बाद ये जो बीच का टाइम दिखा ना आपको, कहाँ से कहाँ तक सर? सात बजे से लेकर, सात बजे से लेकर सुबह आठ बजे तक यहाँ पर सेल्फ स्टडी लगती थी, सेल्फ स्टडी लगती थी सर। शाम को, रात को भी आठ बजे से लेकर नौ बजे तक मैं वापस क्लास में ही सर, जहाँ पर मैं पढ़ाई करता था, जहाँ पर क्लास जाता था वहीं देता था। फिर वापस मेरी नौ बजे ट्रेन होती थी और घर पहुँचते पहुँचते मेरे को साढ़े दस बज जाते थे, साढ़े दस बज जाते थे रात को। सुबह इंसान चार बजे उठा है, साढ़े दस बजे वो सोया है, बस पाँच छः घंटे सो पाता था कैसे तैसे। वो जो चाय मम्मी दे देती थी उससे मेरी नींद खुलती थी। और ये जो है कंटिन्यूस पीरियड तक कितने टाइम तक चला सर आपका CA इंटर? ये नाइन मंथ्स की जर्नी थी दोस्त, नाइन टू टेन मंथ्स की जर्नी थी। और बहुत ग्रुप मेरे दिमाग में था कि मेरे को अपना बेस्ट देना है, मेरे को अपना बेस्ट देना है। और यहाँ पर इंसान अगर हार जाए और सोचे कि नहीं यार मैं क्यों कर रहा हूँ, तो फिर क्या है, मेरे को बताओ फिर क्या है, कुछ है क्या बचा हुआ है क्या कुछ लाइफ? नहीं बचा हुआ है। CA फाइनल लेवल पर सर आर्टिकलशिप मैंने सोचा हुआ था कि मैं इंदौर में ही रहकर करूँगा, लेकिन मेरा घर दूर था, मैंने सोचा मैं रह लेता हूँ, लेकिन नहीं, मैंने पूरी आर्टिकलशिप भी, पूरी ट्रेन तो ऐसी हो गई थी सर, मेरे को पता है कि कहाँ से कितनी बजे जाएगी, कितनी बजे आएगी, कौन सी ट्रेन कहाँ खड़ी रहती है, एकदम ऐसा ट्रेन का भी पूरा जो है आइडिया हो गया था उस टाइम पर। और वही मुझे लगता है कि आज जहाँ पर मैं इतना हार्डवर्क कर पाता हूँ लाइफ में, इतना जो है मेहनत कर पाता हूँ तुम लोगों के साथ। कल रात को भी डेढ़ घंटे का जूम मीटिंग लिया था, एक डेढ़ घंटा हो गया था। आज सुबह भी वापस मैं जल्दी आ रहा था, बट वो सिर्फ कुछ प्रॉब्लम आ गई फिर घर पर, तो फिर मैं थोड़ा सा लेट हो गया आज। तो फिर भी मैंने बोला कि नहीं यार क्लास मिस नहीं करनी है। केवल मैं आज ये क्लास लेने के लिए पूरा आधा घंटा आया हूँ। मैं इंदौर के पास स्टूडियो वगैरह बना रखा है अपन ने, तो आधा घंटा मैं ट्रैवलिंग करके केवल आपकी आज एक ये क्लास लेने आया हूँ। और इस क्लास में सर मैं ऐसा कुछ पढ़ाने नहीं वाला आपको, introduction देने वाला हूँ चीज़ों का। बट मैं इसलिए लेना चाहता था कि यार एक बार मैंने कमिटमेंट कर दिया, एक बार मैंने बोल दिया कि मेरे को ये करना है, तो ये मुझे CA कोर्स ने याद दिलाया हुआ है यार मोहित भाई लाइफ में कुछ भी हो तेरे, पर जो कमिट कर दिया तूने, जो हार्डवर्क तूने सीख लिया, ये तुमको तेरे को कभी नहीं भूलना है। और इसी की वजह से आज मैं जो चीज़ें कर पाता हूँ आपके साथ। तुम कनेक्ट पर कर पा रहे हो मेरे से, मतलब कि मैं ग्लोरीफाई नहीं कर रहा अपने अचीवमेंट्स को, ना मैं ग्लोरीफाई कर रहा अपनी सक्सेस को, but I want to glorify the hard work. Sir सच में करना चाहते हो? हाँ, मैं ग्लोरीफाई करना चाहता हूँ अपना हार्डवर्क, बिकॉज शायद उससे आपको पता चले, शायद आपको उससे पता चले कि सर हाँ हमको करना है। अगर आप एग्री करते हो please do hit a like on this video. Audio video सब कुछ क्लियर हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। लैगिंग वगैरह तो नहीं हो रही है, सब कुछ मैं जो मैं आपको बोलना चाहता हूँ वो समझ पा रहे हो या नहीं पा रहे हो दोस्त? ठीक है, मजाक नहीं है, ठीक है, आपका टाइम मजाक नहीं है, आपके पेरेंट्स का मनी मजाक नहीं है, आपकी जवानी मजाक नहीं है। अगर मजाक समझ लिया ना बॉस तो गेम बहुत बुरा हो जाएगा ये। और CA फाइनल लेवल पर जब सोचोगे ना यार इंटर में अटेम्प्ट दे दिया, फाइनल में अटेम्प्ट दे दिया, छः महीने नुकसान कर दिया, बॉस बहुत देर हो जाएगी ना। ये देर मत करना दोस्त, ठीक है, अपनी अपना हंड्रेड परसेंट देना है। मुझे मानते हो ना कुछ तो अपना हंड्रेड परसेंट देना। बाकी मैं शुरू से चाहता था कि आपको कोई ना कोई जो है आपका साथ बनूं मैं अपनी यूट्यूब के साथ, तो मैं बहुत कनेक्टेड था, बट अनअकैडमी ने मुझे वो platform दिया कि दोस्त आप जो है स्टूडेंट्स को थोड़ा सा गाइड कर सकते हैं, उनकी जर्नी CA foundation लेवल पर economics पढ़ा सकते हैं, CA इंटर लेवल पर, और अभी CA फाइनल लेवल पर भी मैं टैक्सेशन सोच रहा हूँ। डायरेक्ट टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स तुम्हारा भाई पढ़ाएगा तुमको, और एकदम ऐसा पढ़ाएगा कि मज़ा आ जाएगा। जो मैंने समरी बनाई है, जो जिस चीज़ों की वजह से मैं पहली बार में निकला हूँ, उन वो चीज़ें मैं तुमको रियलाइज़ कर पाऊँगा। तो साथ नहीं छोड़ूंगा, हाथ नहीं छोड़ूंगा, पर एक वादा तुमको करना पड़ेगा मेरे साथ कि सर हम डटे रहेंगे, आपके तरह मेहनती बनेंगे और एक बार में CA करके दिखाएंगे। बिकॉज सर हमको भी टाइम नहीं लगाना है यहाँ पर, हमको CA बनना है, मज़ा लेना है सर। बताऊंगा सब, सारे डाउट्स लूंगा, चिंता मत करो, ए बी सी ए चिंता मत करो। Thank you Vansh, thank you, thank you. आज काफ़ी इमोशनल हो गए आप, काफ़ी मोटिवेशन फील हुआ। हाँ बिकॉज यार जर्नी कुछ ऐसी है, बिल्कुल होगा बीसी के, बीसी के भी पूरा होगा, सब कुछ स्टार्ट होगा, सब कुछ एंड करूंगा, चिंता मत करना, ठीक है। फील आ रहा है बॉस, ठीक है। अब मेरी बात सुनो, अब मेरी बात सुनो, दो कैटेगरी के यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, दो कैटेगरी के यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं। आप CA foundation दे रहे होंगे, करेक्ट है, आप CA foundation एग्जाम दे रहे होंगे, आप CA foundation का जो है एग्जाम दे रहे होंगे, आपका शायद जून एग्जाम होगा, यहाँ पर आपका दिसंबर एग्जाम होगा, या तो आपका जून एग्जाम होगा या फिर आपका दिसंबर एग्जाम होगा। बताऊंगा आरडीएक्स, थोड़ा सा रुक तो जाओ। आपका जून एग्जाम होगा या फिर आपका दिसंबर एग्जाम होगा, करेक्ट है, ठीक है सर। जून एग्जाम वालों, तुम्हारे लिए ऑलरेडी तुम्हारे भाई ने क्या कर रखा है, वन शॉट इसी चैनल पर, जिस चैनल पर आप देख रहे हो ना, जिस चैनल पर अभी ये वीडियो देख रहे हो, उसी की प्लेलिस्ट पर जाओगे, आपको वन शॉट रिवीजन दिख जाएगा। वन शॉट रिवीजन आप जाओ, वन शॉट रिवीजन सर दोनों चीज़ों का हो रहा है, economics का भी हो रहा है प्लस बीसीके का भी हो रहा है, और अकाउंट्स का भी रिज्यूम हो जाएगा, ठीक है। Economics प्लस बीसीके दोनों का वन शॉट जो है रिज्यूम होगा। सर इसमें सर मैंने खुद के नोट्स प्रोवाइड किए हैं जिसमें बहुत मेहनत लगी है, लेकिन मैंने किया आपके लिए। स्टडी मैट को एकदम समराइज करके दिया है आपको, जैसे मैं पढ़ाई करता था ना अपने टाइम पर एक बार में एग्जाम निकालने के लिए, आपको जो है वो नोट्स मैंने हैंड रिटन बना के दिए हैं। हैंड रिटन वाला जो फॉन्ट होता है उसमें बना के दिए, आप जो है उसको फोटोकॉपी करवा के काम कर सकते हो। जो जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक वन शॉट देखा हुआ है, एक बार प्लीज़ वो अगर कुछ भी फीडबैक देना चाहें स्टूडेंट्स को जो पहली बार देखना चाहेंगे जून एग्जाम के लिए, वो दे सकते हैं। एक सेकंड रुको, दिसंबर वालों के लिए भी मैं बात करूंगा। जून वालों, जिन लोगों ने वन शॉट देख रखा है या फिर जिन्होंने कुछ लेक्चर्स देख रखे, एक बार प्लीज़ अपने सारे दोस्तों के को बता दो क्या उनको वन शॉट economics का देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, आपको वो कैसा लगा, क्या क्वेश्चंस वगैरह आप सॉल्व कर पा रहे हो, एमसीक्यू वगैरह आपसे बन रहे हैं या नहीं बन रहे, ये बात बताइएगा। दिसंबर वालों आपके लिए भी बात करते हैं, ठीक है। बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने वन शॉट रिवीजन में एक एक घंटे में बड़ा बड़ा जो सिलेबस है, अराउंड 10 से 12 घंटे में, 10 टू 12 आवर्स में सर आप पूरा 100 मार्क्स का जो है सिलेबस कर सकते हो। मैंने एक ही वादा करता हूँ मैं स्टूडेंट्स को, मैं CA इंटर लेवल पर टैक्सेशन पढ़ाता हूँ, CA foundation पर economics पढ़ाता हूँ, तो economics में हमारा ये वादा रहता है कि भैया हम 90 प्लस स्कोर करेंगे, 95 प्लस हम जो है टारगेट करते हैं। मीका बोल रही है सर बहुत हार्ड, मतलब sir one shot revision series एक बार आप देखोगे तो आपका खुद का मन करेगा कि सर बहुत अच्छा आपने पढ़ाया है। और आप जो है अप्रिसिएशन जरूर देना, जब आप वीडियो देखो तो कमेंट्स करके जरूर जाना sir, new student started one shot करके आप जरूर लिखिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा।
अरे वो बस नाम का वन शॉट है, बाकी पूरा डिटेल है, तुम तो बस वही देखो, मजा आ जाएगा। Thank you Rashi, it means a lot. One shot two तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है सर, तीन से चार घंटे में पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है बिकॉज ऑफ वन शॉट, ठीक है। तो जून वालों आपके लिए तुम्हारे भाई ने economics के लिए भरपूर मेहनत कर ली है, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, जाके उसको देखना है, उसके फोटोकॉपी नोट्स निकाल लेना है, तो आपको चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। बहुत बढ़िया वैष्णवी, बहुत बढ़िया वैष्णवी। सर का वन शॉट काफ़ी ईजी है, जिसने नहीं देखा वो जाके देख सकता है। सर दिसंबर वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या होने वाला है? सर दिसंबर वाले स्टूडेंट्स के लिए सर जो आप ये चैनल देख रहे हो ना, इसके next four days I guess twenty third है, twenty four, twenty five, twenty six, I guess twenty seven days, four to five days तक जो है इनिशियल लेक्चर वगैरह मैं लेने वाला हूँ, और उसके बाद भी लेक्चर्स वगैरह चलेंगे, जो रिविजन्स वगैरह होंगे बिल्कुल इसी चैनल पर कंटिन्यू रहेंगे, ठीक है। सर लेक्चर स्टार्ट हो जाएंगे इसके। आज जैसे पहला लेक्चर नंबर वन था, किसका था सर? CA foundation दिसंबर स्टूडेंट्स के लिए, दिसंबर वाले स्टूडेंट्स के लिए। इसी टाइम पर सर सुबह नौ बजे आप जो है रेडी होके आ जाइएगा, सुबह नौ बजे डेली। आज दस बजे हुआ लेकिन कल से सुबह नौ बजे होगा। ये लेक्चर्स आपके लिए बनाए गए हैं और आपको economics से मैं प्यार करवा दूंगा। नाइन्टी प्लस लाने की जिम्मेदारी आप मुझ पर छोड़ दीजिए, नाइन्टी प्लस मैं तुमको दिलवाने में पूरा तुम्हारा साथ दूंगा। अब सर हो सकता है आपने क्लास ऑलरेडी ले रखी हो, ठीक है, आपने क्लास ऑलरेडी ले रखी हो कहीं से, तो मुझे उसमें कोई इशू नहीं है, आपने क्लास ऑलरेडी ले रखी है तो आप जो है उसको कंटिन्यू करिए। अगर आपने क्लास अनअकैडमी से दिसंबर के लिए ले रखी है तो भी मैं आपकी हेल्प कर रहा हूँ, बिकॉज ऑलरेडी मेरा बैच जो है, जो आपका अनअकैडमी का ऐप होगा उस पर आप संकल्प टीम का बैच जो है सर्च करेंगे तो आपको जो है बैच मिल जाएगा संकल्प बैच के नाम से। मेरे ट्वेंटी सेवेंथ, ट्वेंटी सेवेंथ से उनके, उनके platform पर स्टार्ट हो जाएंगे लेक्चर्स ट्वेंटी सेवेंथ तारीख से, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल से, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल से सुबह नौ बजे। टाइम हम सेम ही रखेंगे, चिंता मत करना कि यार सर टाइम चेंज कर देना आप, ऐसा कुछ नहीं होगा। सुबह नौ बजे की जगह आई गेस उसमें साढ़े ग्यारह बजे का टाइमिंग है, ऐसा कुछ है। लेकिन हाँ, क्लैश किसी भी बैच से नहीं कर रहे हम, कि हो सकता है आपको और किसी का भी अटेंड करना हो उस टाइम पर, तो क्लैश नहीं कर रहे हैं, आप टाइमिंग देख सकते हैं जाके। लेकिन नेक्स्ट फोर फाइव डेज यहाँ पर लेक्चर स्टार्ट होंगे आपके। मेरी रिक्वेस्ट रहेगी जो दिसंबर वाले स्टूडेंट्स हैं वो तो प्लीज हाथ जोड़कर निवेदन है कि वो तो टाइम से आ जाइए। अगले चार पांच दिन हम सुबह नौ बजे रोज मिलेंगे, आपको बहुत फील आएगा। और इनफैक्ट अगर आपने आगे मेरे साथ कंटिन्यू नहीं भी किया economics का सब्जेक्ट, तो भी आपको दूसरे सब्जेक्ट कैसे पढ़ने हैं, कैसे रिवाइज करना है, कैसे चीजों को गो थ्रू करना है, उसमें हेल्प मिलेगी। जून वाले स्टूडेंट्स भी ये वाले लेक्चर इनिशियली चार पांच दिन तक देख सकते हैं, ताकि आपका एक मोमेंटम बिल्ड हो जाए, बिकॉज अब जो है टाइम बहुत कम बचा है। अगर आपको एक मोमेंटम बिल्ड करना है, अगर आपको जो है एकदम फटाफट भगना है चीजों को लेकर, कैसे समझना है चीजें, तो आप जो है सुबह नौ बजे आ सकते हैं जून वाले बच्चे भी। लेकिन स्पेसिफिकली दिसंबर वाले स्टूडेंट्स ये वाला जो है चैनल आप सब्सक्राइब करके रख लीजिए, इसका नोटिफिकेशन बेल ऑन करके रख लीजिए। आप मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, CA Mohit Patidar अगर आप जो है सर्च करेंगे अपने टेलीग्राम ऐप पर तो आपको मिल जाएगा। आप रिमाइंडर सेट कर लीजिए, बिकॉज मैं आपके साथ बना रहूंगा। आशा करता हूँ आप भी मेरे साथ बने रहें। अगर आपको ठीक लगे तो। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैं बेस्ट पढ़ाता हूँ economics, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैं बेस्ट पढ़ाता हूँ टैक्सेशन, पर हाँ मैं एक स्टूडेंट हूँ economics का, मैं एक स्टूडेंट हूँ टैक्सेशन का, तो एज अ स्टूडेंट मैं बहुत क्यूरियस हूँ इन दोनों सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो मैं ये क्यूरियोसिटी आप सबके साथ बांटना चाहता हूँ। अगर हमारी ट्यूनिंग जमेगी तो हम जो है इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। अनअकैडमी platform पर अगर आपने ऑलरेडी Subscription ले रखा है तो आप जाके वाली बैच मेरे साथ देख सकते हैं। अगर आपने अनअकैडमी का Subscription नहीं ले रखा है तो आप एक बार मेरे डेमो लेक्चर्स देख सकते हैं जो आने वाले दिन में प्लान होंगे, या फिर आप ऑलरेडी जो है सेटिस्फाइड है चीज़ों को लेकर कि यार ये बंदा मुझे बेस्ट पढ़ाने वाला है, दूसरे एडुकेटर्स यहाँ पर बहुत अच्छे हैं और CA जर्नी में मुझे 100% यहाँ पर हेल्प करने वाले हैं, तो I am telling you Unacademy is the best platform जहाँ पर आपको जो है बहुत अच्छे एडुकेटर्स मिलेंगे और अपनी ट्यूनिंग बहुत जमेगी। You can use my code जब भी आप Subscription लेने जाओ। अभी 25% इनका ऑफ चल रहा है, 25% ऑफ चल रहा है CA Foundation Subscription पर, आप 25% ऑफ चल रहा है CA Foundation और 2 महीने का एक्सटेंशन भी मिल रहा है। You can directly use the code MP99। Sir कौन सा कोड यूज करना है? MP99। और इसका स्क्रीनशॉट सर, इसका स्क्रीनशॉट जो है, स्क्रीनशॉट मुझे टेलीग्राम पर दे देना, तो आपको मैं एक अलग से ग्रुप में भी ऐड कर लूंगा जहां पर हम डेडिकेटेड लोग जो Subscription बाई कर रखे हुए हैं उनको मैं जो है वो लिंक्स वगैरह शेयर कर देता हूं, ताकि वो at the same time YouTube पर या फिर अनअकैडमी के ऐप पर आ पाए। तो MP99 अपना कोड है, आप उसका जो है पेमेंट करते हुए यूज कर सकते हो और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, अराउंड 25% ऑफ मिल जाएगा ऑन योर Subscription, और हमारी CA की जर्नी स्टार्ट हो जाएगी। पर उसके पहले आप जो है कल से आइए, 4-5 दिन तक हमारे लेक्चर्स ऐसे ही प्लान होंगे, बहुत मजा आएगा। economics की पूरी दुनिया से जो है मैं आपको जो है गो थ्रू करवाऊंगा। लेकिन उसके पहले मैं एक बात बता दूं आपको, उसके पहले मैं बता दूं, जो भी आप कॉपी खरीदें अपनी, सर दिसंबर 2000 का सिलेबस चेंज हुआ है क्या नहीं हुआ है, जो भी आप नोट्स कॉपी आपकी रेफर कर रहे हैं, एक नई कॉपी खरीदिएगा या फिर दूसरे सब्जेक्ट्स की जो है कॉपी खरीदिएगा, वहां पर एक काम करिएगा। सर क्या काम करना है, वहां पर लिखिएगा, एक क्वेश्चन खुद से पूछिएगा, वाई सी ए। अपनी कॉपी के जो है फ्रंट पेज पर, आज ही सारी कॉपीज के फ्रंट पेज पर क्या लिखोगे मेरे को बताओ, वाई सी ए लिखो। क्या लिखोगे फ्रंट पेज पर? वाई सी ए। बिकॉज बहुत बार ऐसा होता है ना तुम्हारे साथ कि यार मन नहीं कर रहा पढ़ाई करने का, होता नहीं होता है, होता है ना। वहां पर लिखिएगा वाई सी ए और वहां पर रीजंस लिखिएगा, एक दो जितने भी हो, 3-4 रीजंस काफी हैं, 3-4 रीजंस आप लिखिएगा। और जब भी कॉपी खोलोगे तो फ्रंट पेज पर ये लिखना चाहिए, फ्रंट पेज पर आपको दिखना चाहिए कि आखिर मैं CA कर क्यों रहा हूँ। वरना बहुत बार ऐसा होता है ना, मन नहीं करता, टाइम पास करने लगते हो यूट्यूब इंस्टाग्राम पे, दोस्तों से जो है बात करने लगते हो, एकदम ऐसे छोड़ देते हो। बात समझ में आ रहा है? तो वाई सी ए जो है, वाई सी ए जो है, आप जो है अपनी फ्रंट पेज पर लिख के रखिएगा यार आखिर मुझे CA क्यों करना है, why I want to do chartered accountancy, why I want to do chartered accountancy. वहां पे रीजन लिखिएगा कि यार क्यों करना चाहता हूँ, I want to be financially free, जो भी आपकी रीजन हो सकता है। जैसे मैं अपने रीजन लिखता हूँ, I want to be financially free, I want to earn respect, respect कमाई जाती है, ठीक है।
ये चीज़ें आपको लिखनी पड़ेगी। I want to be financially free, I want to earn respect. अपना रीज़न लिखिए, आप रीज़न लिखिए, आप जो है रीज़न लिखिए, ठीक है। मैं बताता हूँ चरण तेजा जी, आपको बताता हूँ दूसरे सब्जेक्ट्स का क्या होने वाला है। ये सारे जो है रीजंस आपको लिखने पड़ेंगे कि भैया मैं फाइनेंशियली फ्री होना चाहता हूँ, मैं रिस्पेक्ट अर्न करना चाहता हूँ, मैं पापा मम्मी को, पापा मम्मी को गिफ्ट्स देना चाहता हूँ, गिफ्ट्स देना चाहता हूँ, अपनी कमाई के गिफ्ट्स देना चाहता हूँ, ठीक है। ये सारे आपको रीजंस लिखने पड़ेंगे अपनी फ्रंट, फ्रंट पेज पर। I want to travel the world, I want to travel the world, मुझे उतना पैसा कमाना है, उतना मुझे लिबर्टी चाहिए। ऐसे रीजंस आप लिखोगे, ये मेरे रीजंस है, आप अपने रीजंस लिखिए, ये मेरे रीजंस है, आप अपने रीजंस लिखिएगा। बात समझ में आ रही है? ये लिखिएगा, वाई सी ए लिखिएगा, ताकि आप एक कनेक्ट फील कर पाओ। बात समझ में आ रही है? ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं सर अदर दो तीन सब्जेक्ट्स कौन पढ़ेंगे? सर तीनों सब्जेक्ट से बहुत अच्छे जो है टीचर्स है हमारे पास। अकाउंट्स के लिए सर हमारे पास तेजस सूचक सर है जो इंटर लेवल पर क्रांति मचा रहे हैं करके, बता रहा हूँ वंश, दो मिनट रुक जाओ, क्रांति मचा रहे हैं, उनका लेक्चर आप देख सकते हो। उसके अलावा हमारे पास लॉ के लिए आ, दो टीचर्स अवेलेबल हैं, वो आपको लॉ पढ़ाने वाले। मैथ्स के लिए हमारे इसी, इसी जो है platform पर, इसी यूट्यूब वाले चैनल पर आपको जो है टीचर्स मिल जाएंगे। और इनफैक्ट आपको जो है एडुकेटर्स जो पूरा अनअकैडमी पर अवेलेबल है ना, कोई सी भी बैच में अवेलेबल है ना, वन Subscription, आप एक Subscription लेने के बाद कोई भी जो है बैच ज्वाइन कर सकते हो। ऐसा नहीं कि यार यहाँ पर सब्जेक्ट ये वाला पसंद नहीं आ रहा, आप economics मुझसे पढ़ सकते हो, अकाउंट्स और किसी से पढ़ सकते हो, आप और कोई सी बैच से पढ़, पढ़ सकते हो। तो एक Subscription में आपको ढेर सारे एडुकेटर्स का जो है बेनिफिट मिलता है। आपको हर सब्जेक्ट के लिए दो से तीन टीचर्स जो है बेस्ट मिलते हैं, हर सब्जेक्ट के लिए दो से तीन सब्जेक्ट बेस्ट मिलते हैं। तो ऐसा नहीं होगा आपके साथ कि अरे यार ये वाला सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहा। तो ये अनअकैडमी का सबसे प्लस पॉइंट है, ठीक है। रेगुलर कॉलेज कैसे मैनेज करें ca के साथ, तो मैं तो ऐसा समझता था कि यार मेरा कॉलेज ना, नाम के बराबर है, ठीक है। आप करस्पॉन्डेंस कॉलेज ले लो, प्राइवेट कॉलेज ले लो, वो अपने आप जो है चलता जाएगा, अपने आप चलता जाएगा। बात समझ में आ रही है? कल से क्लास स्टार्ट होगी कोमल, सुबह नौ बजे से इसी चैनल पर। वंश, अगर तुम्हारे टाइमिंग्स क्लैश हो रहे हैं, अगर तुम्हारे टाइमिंग्स क्लैश हो रहे हैं तो ट्राई कि यार एक कोई लेक्चर तुम रिकॉर्डेड देख लो और एक जो है लाइव देख लो कुछ टाइम के लिए, बाद में क्लैश नहीं होंगे, बाद में क्लैश नहीं होंगे। एक जो है रिकॉर्डेड देख लो, एक लाइव देख लो वंश, ठीक है, और वो डिसाइड अपने हिसाब से कर लो। हाँ, यूट्यूब पर मैं economics पढ़ाऊंगा, चिंता मत करना, लेकिन ज्यादा लेवल तक अगर तुमको कनेक्ट रहना है मेरे साथ तो आई विल रिक्वेस्ट यू कि अगर आप आ सकते हो तो you join, use the code MP99। मैं अलग से आपको जो है अलग से ग्रुप में भी ऐड कर दूंगा and you will be the part of my team then.
लेकिन आप चिंता मत करो, ऐसा नहीं होगा कि यार मोहित भैया सेशंस नहीं लेंगे या फिर यूट्यूब पर नहीं आएंगे या फिर हमको गाइड नहीं करेंगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। That would be continue as such. लेकिन अगर आपको सब्जेक्ट मेरे साथ पढ़ना है, ठीक है, एक सब्जेक्ट पढ़ने वाली बात हो जाती है ना, एक पूरा का पूरा सब्जेक्ट अगर मेरे साथ पढ़ना है, then you need to think. देखो हम कैसे पढ़ते हैं, डिमांड सप्लाई में सर ये हमने पढ़ा था, सारे एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। ऐसा नहीं होता कि हम कुछ छोड़ते हैं, ये सारे स्टूडेंट्स को पता है जो मेरे साथ पढ़ रखे हैं। मैं इंपॉर्टेंट मार्क करवा देता हूँ, वी नीड टू अपडेटेड, ये सारी चीज़ें हम जो है लिख लिख के पढ़ते हैं। प्रोडक्शन कॉस्ट में सर हमने देखो पूरा जो है अलग से मैं मार्क करके देता हूँ आपको, देखिए ये पूरी जो है आपकी, अ, एमसीक्यू लिस्ट है, इसमें देखो मैंने रेड करके दिया हुआ है आपको, रेड करके यार इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आखिरी दिन क्या पढ़ के जाना है, तो उसके हिसाब से हम पढ़ते हैं। जैसे मैं बीसीके का बात बताऊँ, सारा हम इंपॉर्टेंट वन शॉट यहाँ पर हमने कर रखा है, अलग अलग चैप्टर्स का मार्किंग कर रखा है सर। फिर हम मैं आपको बताऊँ वन नोट सर, मैं जो है ये तो मेरा टैक्सेशन का है सर, टैक्सेशन के लिए हम बड़े बड़े चार्ट्स बनाते हैं, जैसे मैं बनाता था ना समरी के लिए, देखो मैंने पूरे पूरे बड़े बड़े चार्ट्स बनाता हूँ मैं, ये देखो, ताकि आपको एक बार में समझ में आए। तो हम बहुत मेहनत करने वाले हैं, बहुत लगन से जो है पढ़ाई करने वाले हैं, आप चिंता मत करो, मैं आपके साथ दूंगा, आपको मेरा साथ देना है। अगर आपको पढ़ना है कि कैसे एक बार में Chartered Accountant बनते हैं, कैसे सब्जेक्ट को अपने ग्रुप में लाना है, तो यार welcome sir. Sir how to manage CA with Delhi University regular college, आपको फिर सर ड्रॉप लेना पड़ेगा। मेरा एक दोस्त है उसने डी यूनिवर्सिटी से किया हुआ है, तो आपको सर थोड़ा सा ड्रॉप लेना पड़ेगा, आर्टिकलशिप थोड़ी सी डिलेट स्टार्ट होगी, तो आप जो है अपने हिसाब से डिसाइड करें कि डीयू में मेरे को करना है या नहीं करना है। It's my pleasure Nisha, okay sir thank you. बताया ना वंश सर ना एक एकाग्रता और संकल्प बैच ज्वाइन किया था। हाँ ठीक है ना वंश, देखो मैं क्या कह रहा हूँ, कुछ कुछ जो है क्लासेस क्लैश होगी तो तुम्हारे पास रिकॉर्डेड है वो चीज, आप डिसाइड कर लो आपको कौन सा लाइव देखना है कौन सा रिकॉर्डेड देखना है। अब कुछ चीजें तो छूटेगी ना वंश, लेकिन मेरी बात सुनो, एक आध हफ्ते में तुमको पता चल जाएगा कि किस Educator से किस सब्जेक्ट पढ़, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, तो चिंता मत करो वो चीज। ढाई महीने में मैंने अपना बेस्ट दिया, मेरे पास एक चीज सामने थी कि यार मुझे पढ़ाई करनी है तो मैंने पढ़ाई करी, मुझे पढ़ाई करनी है, मेरे को एक चीज पता थी बस, उसके अलावा जो चीज मेरे को दिमाग में थी नहीं कि यार मेरे को जो है क्या करना है क्या नहीं करना है। बात समझ में आ रही है? मुझे एक चीज पता थी कि अगर मैंने अपना बेस्ट दिया तो मैं निकाल लूंगा, मैंने अपना बेस्ट दिया तो मैं निकाल लूंगा, और वही चीज नीडेड होती है, वही चीज नीडेड होती है लाइफ में, ठीक है। मैं तुमको बता दूं, मैं तुमको बता दूं कि जब हम economics पढ़ेंगे सर, जो हम economics पढ़ेंगे इसमें बहुत सारे चैप्टर्स जो होते हैं आपके क्लास ट्वेल्थ वाले भी होते हैं, लेकिन काफी हद तक चीजें जो होगी सर के, केशव वो होगा रिज्यूम, जो आपकी जो क्लास ट्वेल्थ वाली भी चीजें होंगी ना वो भी बहुत सारी चीजें होंगी, लेकिन बहुत सारे कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स चैप्टर्स भी होते हैं जिनको समझना बहुत जरूरी होता है। जैसे कॉम्प्लेक्स चैप्टर्स की बात करूँ तो जो जून वाले हैं वो मुझसे रिलेट करेंगे कि यार सर एक जो कॉस्ट के बाद जो एनालिसिस आती है, फिर वो डिमांड सप्लाई का जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज इन सप्लाई कॉन्ट्रैक्शन और अपना एक्सटेंशन ऑफ डिमांड जब एक साथ आ जाते हैं तो बहुत दिक्कतें आती है, तो वो भी मैं तुमको बहुत अच्छे से सिखाऊंगा, चिंता मत करो। अगर आप बुक जो है ऑर्डर करने का सोच रहे हो तो आप बुक ऑर्डर अभी से कर दो, अभी से कर दो बुक ऑर्डर, चिंता मत करो। जो है जो भी चीजें चेंजेस आएगी वो हम जो है सॉर्ट आउट कर लेंगे, आप जल्दी से जो है वो चीजें सारी सॉर्ट आउट कर लो, सब कुछ जो है हो जाएगा। सर आपने ट्वेल्थ सीबीएसई से किया था या स्टेट? सीबीएसई से किया था दोस्त, सीबीएसई से मैंने जो है सॉर्ट आउट किया था।
कैसा लगा आज का सेशन जल्दी से मेरे को बताओ सर। आपको जो है फील आया नहीं आया सर? एक सेशन में फील आता है कि हाँ सर आज जो है मजा आया हमको, जो है थोड़ा सा एक मोमेंटम मिला चीज़ों का, फील आया नहीं आया? फील आया नहीं आया? राशि उस वक्त जो है ना थोड़ा सा सारे सब्जेक्ट एमसीक्यू वाले भी होते थे, ठीक है, तो वो भी थोड़ा सा ध्यान रखने वाला होता है सीन। तो हमारे टाइम पर एमसीक्यू वाले भी चीज़ें थी। बहुत अच्छा लगा सर, मोटिवेशन, पूरे दिन एक्टिव रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा जो है पढ़ाई करेंगे। बहुत बढ़िया। जिसने वन शॉट सीरीज नहीं देखी जून वाले बच्चे, वो जाके वो चीज़ देख सकते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, चिंता करने वाली कोई बात नहीं। बाकी इस वाले चैनल पर आपको कल से मेरे साथ जुड़ जाइएगा आप। Sir there is a fear about health issues. नहीं यार, ऐसा कुछ नहीं सोचना, अपना बेस्ट देना, बाकी सब भगवान समझ लेगा। सर मैं नॉन मैथ्स स्टूडेंट हूँ, मुझे मैथ्स में प्रॉब्लम आएगी क्या, आएगी क्या ज़्यादा? मैं भी नॉन मैथ्स था कोमल, <laughs> मैं भी नॉन मैथ्स था, ठीक है, तो चिंता करने वाली बात नहीं, मैं बता दूंगा कैसे करना है। Thank you Geetanjali, session अच्छा है सर, बहुत मज़ा आया, ठीक है, बहुत बढ़िया। कल हम मिलेंगे सुबह नौ बजे, ठीक है, और अपना बेस्ट देंगे। जो भी Subscription लेने का सोच रहा है अनअकैडमी का, तो वो जाके देख सकता है, ले सकता है। मुझे पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट ज़रूर दे दीजिएगा आप। बाकी जो सेशंस रहेंगे वो फ्री होंगे अगले तीन चार दिन के लिए, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप आइएगा टाइम से और हम बहुत सारी ढेर सारी बातें करेंगे, ठीक है, आप ये लिख के रख सकते हैं। ओके, बहुत बढ़िया, थोड़ा सा मोटिवेशन मिला, थोड़ा सा अपना बेस्ट दोगे करके। सारे जो है वन शॉट सीरीज में भी बहुत मजा आएगा, आप जाओ देखो उसको, फील लो उसका कि हाँ सर क्या चीज़ आपने जो है करके दी है, ठीक है। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ये जब रिकॉर्डेड फॉर्म में आ जाए तो आप प्लीज़ मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए, दे के जाइएगा, ये सेशन आपको कैसा लगा, ये सेशन आपको कैसा लगा। अरे वैष्णवी बिल्कुल चिंता नहीं करना, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। ओके चलो ठीक है, जाओ अपना बेस्ट दो, आज का दिन प्रोडक्टिविटी यूज, प्रोडक्टिव यूज करो और मुझे अपने ग्रुप पर, टेलीग्राम ग्रुप पर भी फीडबैक जरूर दीजिएगा और स्टूडेंट्स को बोलिएगा बाकी कि वो रिकॉर्डेड फॉर्म में इसको देख ले। बाकी हम अपना बेस्ट देंगे, तुम भी अपना बेस्ट दो और दोनों अपना बेस्ट देंगे तो मज़ा आ जाएगा। और बाकी मैं मिलूंगा तुमसे कल वापस सुबह नौ बजे इसी एनर्जी के साथ, इसी उत्साह के साथ, इसी स्माइल के साथ और ca अपने नाम के आगे लगाने के जुनून के साथ। जब तक खुद का ख्याल रखो, मम्मी पापा की सेवा करो और मस्त पढ़ाई करो और अपना बेस्ट दो, ठीक है, खुश रहो। आज कोई क्लास नहीं है इसके अलावा, ठीक है। Okay, bye bye, take care, see you tomorrow.